Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए बिहार की एक और रेसिपी लेके आई हूँ जो छठ पूजा में ज़रूर बनाई जाती है। इसके बिना तो पूजा अधूरी ही रहती है, जिसे thekua बोलते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। और मैं प्रॉपर जिस तरीके से बनाया जाता है ना पूजा में, वही तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कौन सी सिटी से देख रहे हैं ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएँ ताकि मैं आपको थैंक यू बोल सकूँ। तो thekua बनाने के लिए सबसे पहले हम गुड़ को मेल्ट करेंगे। आज हम thekua गुड़ से ही बनाएंगे। गुड़ से ही बनाया जाता है, जो पूजा के लिए होता है ना वो गुड़ से ही बनाया जाता है। तो मैंने एक छोटे गिलास पानी ली है और आधा कप गुड़ लिया है और इसे हमें पिघला लेना है। इसे चाशनी नहीं बनानी है, बस अच्छी तरीके से गुड़ जब पिघल जाए उतना हमें इसे गर्म कर लेना है। तो इस तरीके से आप थोड़ी देर हिलाएंगे तो ये मेल्ट हो जाएगा। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा कूट के भी डाल सकते हैं, थोड़ा काम आसान हो जाए, जल्दी हो जाए। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा बना रही हूँ, ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, तो उसके हिसाब से मैं क्वांटिटी आपको बताऊँगी, फिर उसके आप डबल करके बना सकते हैं। तो यहाँ पर गुड़ को छान लेंगे, क्योंकि गुड़ में गंदगी भी रहती है, तो उसे एक बार इस तरीके से हमें छानना बहुत ज़रूरी है। छानने से इसमें कुछ भी रहेगा गंदगी वो निकल जाएगी। वैसे ठेकुए प्रॉपर जैसे गेहूं को ला के साफ़ करके पीस के बनाया जाता है। मैं रेडीमेड जो आटा आता है मैं उससे ही बनाने वाली हूँ। पूजा के लिए तो प्रॉपर वही होता है। तो एक बार इस तरीके से छान लेंगे और जो गुड़ की थोड़ी बहुत डली रहेगी तो उसे इस तरीके से चम्मच से मैश करेंगे तो वो निकल जाएगा। तो देखिए ये हमारी जो गुड़ वाली पानी है वो तैयार हो गई। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, अभी ये बहुत गर्म है तो चलिए इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। जब ठंडा हो जाएगा तब हम ठेकुए के लिए आटा लगा के तैयार करेंगे। तो आटा लगाने के लिए मैंने एक बोल ले लिया है और इसमें डाल देंगे ढाई सौ ग्राम गेहूँ का आटा और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे सौंफ, जो बहुत ज़रूरी है, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच सौंफ। आप चाहे तो इसमें कटे हुए जो नारियल होते हैं सूखे वाले वो भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे घी मोयन के लिए। तो मैं यहाँ पर दो कड़छी भर के मोयन के लिए घी ले रही हूँ। देसी घी में बनाया जाता है, प्रॉपर देसी घी में यहाँ पर यूज़ कीजिएगा। और दो कड़छी डालिएगा, थोड़ा गर्म करके डालिएगा, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा मोयन आएगा और जो thekua है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, सॉफ्ट बनेगा, क्रंची बनेगा। और घी डालने के बाद अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। और मुझे बिहार से कौन-कौन देख रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये रेसिपी परफेक्ट बनी है ना, ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो लोग बिहार से उनको आती है ये रेसिपी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब यहाँ पर मैंने जो गुड़ की पानी तैयार किया था वो डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के जो गुड़ वाली है वो आटा लगा के तैयार करेंगे। देखिए आटा ज़्यादा इसे गूंदना नहीं होता है, जैसे रोटी के लिए पराठे के लिए आटा लगाते हैं ना, उतना हमें गूंदना नहीं है, इसे थोड़ा बाइंड करना, बस एक दूसरे के साथ जोड़ना है। और गुड़ का पानी सारा नहीं लगा है, कम से कम चार से पाँच चम्मच पानी बच गया है। तो आप चाहें तो और थोड़ा आटा मिला के यूज कर सकते हैं, नहीं तो मैंने उतना ही आटा में थोड़ा सा जो चाशनी बची थी गुड़ की पानी वो मैंने हट रख दिया है। और यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर नहीं ऐड किया था, मैं भूल गई थी, तो ऊपर से मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो जब आटा लगा रहे हो उसी टाइम इसमें डाल दीजिए। मैंने आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाला है।
और यहाँ पर आप चाहें तो नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ नहीं डाला है। और देखिए इस तरीके से हमारा आटा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए और थोड़ा सा चिकना नहीं होना चाहिए, इस तरीके से दरदरा होना चाहिए। जैसे आपको दिख रहा है ना, रुखा रुखा सा फटा फटा था, ऐसा ही आटा हमें लगा के तैयार करना, इसे ज़्यादा मसलना नहीं है। और इसके छोटे छोटे हम पेड़िया बना लेंगे। और देखिए thekua सांचे से बनाया जाता है। आजकल सभी के पास सांचा नहीं होता है, मेरे पास भी सांचा नहीं है, वुडन का सांचा होता है, जिनके बिहार में उन्हें पता होगा, मेरे पास तो नहीं है। मैं यहाँ पर आपको बिना सांचे की thekua बना के दिखाऊंगी। तो इस तरीके से इसे थोड़ा सा हम फ्लैट कर लेंगे, हाथों से प्रेस करेंगे, दबाएंगे और चम्मच से इस तरीके से निशान दे देंगे। तो ये हमारा पहला शेप बन के तैयार हो गया है। और दूसरा तरीका है, इस तरीके से हमें पेड़िया बना लेनी है और जो झर होता है इस तरीके से हमें उसके ऊपर दबा देना है। और ये देखिए बढ़िया सा इसके ऊपर अच्छे से निशान आ गए। ये दूसरा तरीका हुआ है। और एक और तरीका है जो अभी भी बिहार में यूज़ किया जाता है। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप क्या करेंगे, जो टोकरी होती है ना, वुडन की जो डलिया होती है जिसमें हम सब्जी हर सब्जियां वगैरह रखते हैं, वो वाली ले लीजिए। मेरे पास वुडन वाली नहीं है अभी, तो मैं प्लास्टिक वाले पे करके दिखाती हूँ। बस उसे धो ले अच्छी तरीके से, क्लीन कर ले। उसके बाद जो पेड़िया है इसके ऊपर रखेंगे और हाथों से हमें दबा देना है इस तरीके से। और ये देखिए इसके ऊपर निशान आ गए। ये आपको मैंने तीन तरीके बता दिए, इस तरीके से आप बना सकते हैं। और चम्मच से आप थोड़े मोटे पतले भी निशान दे के thekua बना सकते हैं। और एक और तरीका है, आप चाकू से भी इसके ऊपर निशान लगा सकते हैं इस तरीके से। ज़्यादा नीचे तक नहीं करना, ऊपर ऊपर ही करना है। तो देखिए मैंने आपको चार तरीके बता दिए, इन चारों में से जो आपको अच्छा लगे वो बनाइए, नहीं तो आप प्लेन भी इसे बना सकते हैं। और इसे फ्राई करने के लिए हमें शुद्ध घी चाहिए। घी में बनाएंगे तभी वही वाला टेस्ट आएगा एकदम। तो मैंने यहाँ पर घी ले लिया है और हल्का गर्म कर लिया। इसमें इस तरीके से छोटा सा बॉल डालेंगे और देखिए छोटे छोटे बबल्स आ रहे हैं। हमारा घी परफेक्ट गर्म है। वैसे आप इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन आपको परफेक्ट वही वाला टेस्ट चाहिए जो छठ पूजा में बनाया जाता है, जो सूप के ऊपर रख के पूजा जाता है, तो वो वही वाला टेस्ट आपको घी से ही आएगा। और इस तरीके से एक बैच में जितना आएगा हम एक बार में thekua डाल देंगे। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे, बिल्कुल हाई नहीं करना है, नहीं तो ये तो ऊपर से पक जाएगा, अंदर से नरम नरम रहेगा, टेस्ट वो नहीं आएगा। जितना कम आंच पे फ्राई करेंगे उतना अच्छा रहेगा। और जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएगा तब इसे पलट के हम दूसरी तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे। और जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब इसे हम पलट लेंगे। देखिए एक तरफ से ये थोड़ा सा कलर चेंज हो गया और ये जब तल जा फ्राई हो जाता है तो ऊपर उठ जाता है, तब हम इसे पलट लेंगे।
और इसको तलने में कम से कम आपको 12 से 15 मिनट लगेंगे, पेशेंस रख के करेंगे। बहुत कम आंच पे, धीमे धीमे आंच पे, क्योंकि ये थोड़ा मोटा होता है और इसको अंदर तक पकना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप थोड़ा पेशेंस रख के अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लें। तो ये फ्राई हो गया है, चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। और आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। और फेसबुक पेज से आप मुझे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और कमेंट करके बताते जाइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, परफेक्ट बनी है या नहीं। तो ये देखिए मैंने सारे ठेकुओं को फ्राई कर लिया है और अभी छठ पूजा आने वाला है तो आप भी इस बार अपने घर में इस सिंपल तरीके से ठेकुआ बना के पूजा कीजिए। मैंने तो सिर्फ खाने के लिए बनाया है, आप अगर पूजा करते हैं तो परफेक्ट इसी मेजरमेंट से ठेकुआ बनाइए, बहुत अच्छा। और जो छठ पूजा है बहुत बड़ा महापर्व है, बिहार में इसकी अलग ही धूम होती है। अभी स्टार्ट होने वाला है तो आप भी एक बार इसे ट्राई करें और जितना हो सके अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। आपके शेयर और कमेंट लाइक करने से मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, तो प्लीज़ ये सब ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूँगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।